गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 5.3 के क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में और 16 के बारे में और 17 के बारे में। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो देखिए, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। जो भी क्वेश्चन इस तरह के आपके पास रहेंगे जिसमें आपके पास स्टेटमेंट्स लिखी होती हैं, जैसे कि आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 15, इसमें भी हमारे पास एक स्टेटमेंट लिखी हुई है, देखो, ठीक है ना। तो जो भी स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन रहेंगे वो आपके एग्जाम में केस स्टडीज़ के रूप में पूछे जा सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अभी 2-3 साल से हरियाणा बोर्ड में भी जो है केस स्टडीज़ आती हैं एग्ज़ाम्स में, इससे पहले केस स्टडीज़ नहीं आती थी। तो सीबीएसई में तो ये रूल कभी का चल रहा है, पर फिर भी अब ये एचबीएसई में भी रूल लागू हो चुका है। तो ये जो है केस स्टडीज़ के रूप में इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। नॉर्मली क्वेश्चन इस तरह का बहुत ही कम चांस है कि पेपर में आपके पास आए, क्योंकि इसमें से 2-3 क्वेश्चन वो आसानी से बना सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। सबसे पहले इसकी स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। देखिए स्टेटमेंट में क्या लिखा गया है। एक कॉन्ट्रैक्टर ऑन कंस्ट्रक्शन, एक कॉन्ट्रैक्टर है जिसको कंस्ट्रक्शन का काम मिला है, जॉब स्पेसिफाई ए पेनल्टी, यानी कि जो पर्सन उसके पास जॉब करते हैं उनके ऊपर वो पेनल्टी लागू करता है for delay the completion beyond a certain date as follow, यानी कि अगर वो डिले करते हैं, यानी कि काम जो है वो देरी से करते हैं। 200 फॉर द फर्स्ट डे, पहले दिन के लिए वो दो सौ रुपये चार्ज करता है। 250 फॉर द सेकेंड डे, और दूसरे दिन के लिए दो सौ पचास रुपये लेता है, और 300 फॉर द थर्ड डे, यानी कि तीसरे दिन की जो पेनल्टी है वो तीन सौ रुपये रहेगी। The penalty for each succeeding day being 50 more than the preceding day, यानी कि पेनल्टी जो है हर दिन जो है पचास पचास रुपये बढ़ती रहेगी। How much money contractor has to pay as penalty, तो कॉन्ट्रैक्टर को कितने रुपए जो है पेनल्टी के रूप में देने पड़ेंगे if he has delay the work for 30 days, अगर वो 30 दिन के लिए काम को डिले करता है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे हम यहाँ पे इसको सीरीज को लिख लेते हैं। सबसे पहले देखिए पहले दिन वो दो सौ रुपये पेनल्टी लगाता है, दूसरे दिन वो 250 लगाता है, तीसरे दिन 300 लगाएगा, तो अगले दिन कितने लगाएगा, 350। तो ये सीरीज ऐसे चलती रहेगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट टर्म हमारे पास है वो कितनी है, 200। और अगर हम बात करें डी की, वैसे तो डी इसमें दे ही रखा है हमारे पास 50, फिर भी अगर आपको निकालना है तो आप निकाल सकते हैं ए थ्री माइनस ए टू। ठीक है, 300 में से 250 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 50। तो डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, 50। तो अब हमने ए भी निकाल लिया है और डी भी निकाल लिया है। हमें निकालना है कि 30 दिन के लिए उसको कितनी पेनल्टी देनी पड़ेगी, यानी कि हमें क्या निकालना है, एस थर्टी। ठीक है, एस थर्टी का फॉर्मूला क्या होता है, thirty by two bracket start two, A कितना है मेरे पास 200 प्लस थर्टी माइनस वन और साथ में डी कितना है मेरे पास फिफ्टी। क्लियर है स्टूडेंट्स? इसको ओपन करो, इसको टू पे कट करो, टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टीन। इसको मल्टीप्लाई करो, दो सौ को दो से करेंगे तो चार सौ प्लस यहाँ पे मेरे पास आएगा ट्वेंटी नाइन और मल्टीप्लाई में बचेगा फिफ्टी। ठीक है, सॉल्व करो इसको, fifteen bracket start four hundred plus, इसको प्लस करो तो कितना आएगा मेरे पास देखिए ज़ीरो, पाँच निम पैंतालीस, चार, पाँच चौ पाँच दूनी दस और चार चौदह। एक बार इसकी मल्टीप्लाई कर लेना अपने बिहाफ पे, ठीक है, वैसे तो सही है। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा फिफ्टीन, इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा फिफ्टी, फोर और फोर एट, यानी कि वन एट फाइव ज़ीरो। ठीक है स्टूडेंट्स, क्योंकि चौदह और चार अठारह, तो अठारह सौ पचास हमारे पास आ जाएगा। अब इसके बाद क्या करते हैं, इसकी मल्टीप्लाई करते हैं इसके साथ। देखिए ज़ीरो, पंद्रह पंजे पचहत्तर, सात, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, एक सौ बीस और सात एक सौ सत्ताईस, हमारे पास बचेंगे बारह, पंद्रह कम पंद्रह और बारह सत्ताईस। तो यानी कि टोटल जो पैसे उसको देने पड़ेंगे तीस दिन बाद, जो खर्चा टोटल आएगा वो कितना आएगा, रुपीज़ सत्ताईस हज़ार सात सौ पचास रुपये। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरह के क्वेश्चन जैसे मैंने आपको बोला है कि ये आपके जो हैं केस स्टडीज़ के रूप में पूछे जा सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के बारे में। सिक्सटीन जो क्वेश्चन है सेम ऐसे ही फिफ्टीन था हमारे पास, उसमें भी केस स्टडी से रिलेटेड क्वेश्चन हमारे पास आ सकता था। सेम यहाँ भी ये क्वेश्चन केस स्टडीज़ में आ सकता है। तो सबसे पहले क्वेश्चन की स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं। देखिए क्वेश्चन की स्टेटमेंट क्या है, ए सम ऑफ सेवन हंड्रेड, यानी कि टोटल सात सौ रुपये हमारे पास हैं, use to give seven cash prizes for the students, यानी कि ये सात सौ रुपये जो हैं एक प्रकार से हमें स्टूडेंट्स को प्राइजेस के रूप में देने हैं। Of a overall school overall academic performance, जो भी स्कूल में एकेडमिक परफॉर्मेंस हुई है उसके हिसाब से हमें देने हैं। यानी कि फर्स्ट वाले को प्राइस ज़्यादा मिलेगा, सेकंड वाले को उससे कम मिलेगा, थर्ड वाले को उससे कम मिलेगा, इस हिसाब से। If each price is twenty less than the preceding price, यानी कि हर एक प्राइस जो है वो बीस बीस रुपये कम है। Find the value of each price, हमें ईच प्राइस की वैल्यू निकालनी है। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, टिपिकल है, तो कैसे करेंगे देखिए इसको। सबसे पहले उसने बोला है कि बीस रुपये कम है हर एक प्राइस, तो पहले मान लेंगे let the first price, let the first price, हम मान लेते हैं कि जो पहला प्राइस है वो एक्स रुपये है, ठीक है। तो सेकंड प्राइस क्या होगा, उसने बोला कि बीस रुपये कम है यानी कि एक्स माइनस ट्वेंटी, तो थर्ड प्राइस क्या होगा, x minus twenty minus twenty. Fourth price क्या होगा, x minus twenty minus twenty minus twenty. तो ये इस हिसाब से चलता रहेगा, ठीक है। तो फर्स्ट प्राइस अगर आपसे पूछा जाए तो फर्स्ट प्राइस कितना आएगा हमारे पास, देखिए फर्स्ट प्राइस First prize is equal to x, second prize कितना आएगा? X minus twenty, third prize कितना आएगा? X minus forty, fourth prize कितना आएगा? एक्स माइनस सिक्सटी और फिफ्थ प्राइज़ कितना आएगा? X minus eighty, sixth prize कितना आएगा? X minus hundred, seventh prize कितना आएगा? एक्स माइनस वन ट्वेंटी। हमने टोटल सात प्राइज़ में ही इसको डिवाइड करना है। उसने बोला है ना, देखो बीस रुपये कम होगा हर बार प्राइस, तो पहले के लिए एक्स है, दूसरे के लिए एक्स माइनस ट्वेंटी, तीसरे के लिए एक्स माइनस फोर्टी और चौथे के लिए एक्स माइनस सिक्सटी, फिर एट्टी, फिर हंड्रेड, फिर वन ट्वेंटी। ठीक है, तो ये हमने प्राइस की लिस्ट बना ली। अब टोटल जो प्राइस हमारे पास है वो है सेवन हंड्रेड। तो हम क्या करेंगे, ये सारे के सारे जो प्राइजेज हैं इन सभी को प्लस करेंगे, क्योंकि इन सभी का जो सम है वो किसके इक्वल होना चाहिए, सेवन हंड्रेड के, बिल्कुल सही है। तो कैसे करेंगे, देखिए सभी को प्लस करते हैं तो हमारे पास आएगा x plus x minus twenty, x minus forty, x minus sixty, x minus eighty plus x minus hundred plus x minus one twenty. इन सभी का जब सम करेंगे तो किसके बराबर आना चाहिए, सेवन हंड्रेड के। ठीक है, ओपन करो, देखो इसको one two three four five six seven, seven x हो जाएगा, साथ में माइनस, देखो इसमें न्यूमेरिकल वैल्यूज़ कितनी है हमारे पास, एक सौ बीस, बीस और चालीस साठ, साठ और साठ एक सौ बीस, एक सौ बीस और अस्सी दो सौ, दो सौ और सौ तीन सौ, तीन सौ और एक सौ बीस चार सौ बीस, यानी कि four twenty is equal to seven hundred. तो हमारे पास कितनी वैल्यू आएगी, देखिए इसको ऊपर कर लेते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा seven x is equal to seven hundred plus ये जो चार सौ बीस है उधर जाके प्लस को हो जाएगा, तो seven x is equal to सात और चार ग्यारह जीरो जीरो, तो ग्यारह सौ बीस रुपये आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू अगर हम निकाल लेंगे तो ग्यारह सौ बीस बाई में सेवन, सात एकम सात, चार सात छः के बयालीस जीरो, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन सिक्सटी। इसका मतलब क्या है, जो पहला स्टूडेंट है उसको एक सौ साठ रुपये मिलेंगे। यहाँ पे आप लिखना है तो लिख सकते हैं, यानी कि जो फर्स्ट प्राइज़ है, ठीक है, वो कितना आएगा मेरे पास, एक सौ साठ रुपये आएगा, और वहीं दूसरा प्राइस क्या आएगा, एक सौ साठ में से उसको माइनस करते रहेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको आपको निकाल के दिखा देता हूँ पूरा कंप्लीट कि ये कैसे आएगा। ठीक है, देखिए तो आप क्या करेंगे, देखिए फर्स्ट प्राइज़ के लिए लिखेंगे आप यहाँ पे, यहाँ पे आप लिख सकते हैं, देखिए फर्स्ट प्राइज़ फर्स्ट प्राइज़ हमारे पास आ जाएगा 160 और सेकंड प्राइज़ कितना आएगा, second prize is equal to 160 minus twenty यानी कि 140। और थर्ड प्राइज़ कितना आएगा मेरे पास, 140 minus twenty that is 120। Fourth prize कितना आएगा, 120 माइनस ट्वेंटी दैट इज़ 100। तो ऐसे आप 20-20 इसमें से माइनस करते रहेंगे तो फिफ्थ प्राइज़ हमारे पास हो जाएगा 80, सिक्स्थ प्राइज़ हमारे पास कितना हो जाएगा 60 और सेवन्थ प्राइज़ कितना आ जाएगा मेरे पास 40। ठीक है, तो आप देख सकते हैं सभी में 20-20 का ही डिफरेंस है। टोटल 7 प्राइज़ थे हमारे पास। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके पास एग्जाम में केस स्टडीज़ के रूप में पूछे जा सकते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं ये। या आपके पास सीबीएसई का पेपर आए, चाहे आपके पास एचबीएसई का बोर्ड हो, दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्टूडेंट्स, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप अगर आप चैनल पे नए थे, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें और बेल नोटिफिकेशन को प्लीज़ ज़रूर ऑन कर लेना। उससे होता क्या है, जो आने वाली वीडियोस हैं आप तक सबसे पहले पहुंच जाती हैं। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो पढ़ाई करते रहिए। All the very best.